नमस्कार, स्वागत है बच्चों आपका Self Study के चैनल में। और आज हम चर्चा करने वाले हैं देसी रियासतों का भारत में विलय। यानी जब देश आज़ाद हो रहा था 1947 में, उस वक्त माउंटबेटन योजना में जैसा कहा गया था कि भाई जो प्रिंसली स्टेट हैं, चाहे तो वो भारत में शामिल हो जाएं, चाहे तो वो pakistan में शामिल हो जाएं, या फिर वो नहीं चाहते किसी में भी शामिल होना तो वो अकेले रह लें, खुद का देश बना लें। एक तरीके से माउंटबेटन योजना के अंदर भारत को जितना हो सकता था उतने टुकड़ों में तोड़ने की कोशिश की गई थी। लेकिन उस वक्त जो भारत में सरदार वल्लभ भाई पटेल थे, वीपी मेनन जी थे, इन्होंने उस वक्त इस चीज को प्रोपोगेट होने ही नहीं दिया था और बड़ी जल्दी से इन सभी जो देसी रियासतें हैं भारत के अंदर इनको मिला लिया गया था। क्लियर? तो आज इस वीडियो में इसी के बारे में चर्चा करने वाले हैं कि रियासतों को भारत में सम्मिलित करने के लिए सरदार वल्लभ भाई पटेल के नेतृत्व में रियासती मंत्रालय बनाया गया था। काफी इंपॉर्टेंट है भाई, कौन सा क्या बनाया गया था? रियासती मंत्रालय बनाया गया था। ओके, अब आगे चलते हैं कि देखिए जो जितने भी हैं हमारे देश में उस वक्त 1947 में जब अंग्रेज छोड़कर गए थे, दो देश बना दिए गए थे, pakistan और भारत। वहां पर जो सरदार वल्लभ भाई पटेल जी और वीपी मेनन जी, इन्होंने जैसे जाकर जितने भी देसी रियासतें थे उनको भारत में मिलाया गया था। तो कुछ देसी रियासतें ऐसी थी जिन्होंने भाई ये कहा कि हम नहीं मिलना चाहते हैं, हम अकेले रहना चाहते हैं। उसमें आते हैं कौन भाई? हैदराबाद, हैदराबाद की रियासत। लेकिन हैदराबाद की रियासत को पुलिस कार्रवाई के तौर पर मिला लिया गया था। कहता तुम मानते हो तो अच्छी बात है, नहीं मानते हो तो हम मनाना आता है, तो वो मना लिया गया था, पुलिस कार्रवाई हुई थी यहाँ पर। क्लियर? तो ये तो हो गया। अरे कहाँ गए भाई साहब? अच्छा ये है क्या यहाँ पर, एक मिनट। तो ये हैदराबाद को ऐसे मिलाया गया था। फिर आते हैं जूनागढ़ में, जो गुजरात में है। तो जूनागढ़ में क्या था, जो यहाँ पर शासक था वो तो मुस्लिम था, लेकिन जनता क्या थी, वो हिंदू थी। तो यहाँ की जनता के आधार पर ये जो जूनागढ़ वाला जो इलाका है वो किस में चला गया था, भारत में चला गया था। फिर आते हैं जम्मू कश्मीर में। जो जम्मू कश्मीर में इन्होंने कहा था कि देखिए हम तो भैया अकेले ही रहेंगे, हम ना तो भारत में जाएंगे ना pakistan में जाएंगे। लेकिन जब देश आज़ाद हुआ था तो pakistan ने जम्मू कश्मीर पर चढ़ाई शुरू कर दी थी, जिसके चलते ये भारत के पास आए। तो इन्होंने कहा कि देखिए जी अब हमारे हम जो जम्मू कश्मीर को बचा लीजिए। तो और जब जम्मू कश्मीर को बचाने की बात आई तो कहा कि ठीक है हम बचा लेंगे, लेकिन आपको भारत में शामिल होना पड़ेगा। और भारत में शामिल किया भी गया था जम्मू कश्मीर को, लेकिन उस वक्त कुछ छूट दी गई थी कि आप अपने हिसाब से अपना जो क्षेत्र है, अपना राज्य है वो चला लीजिए, लेकिन जो आपका डिफेंस सिस्टम है, इंटरनेशनल रिलेशन है, वो चीज़ें जो है वो भारत संभालेगा। तो ये बात थी। और अब जाके आपको पता है कि 5 अगस्त 2019 को जम्मू कश्मीर को पूर्ण रूप से एक तरीके से कह सकते हैं कि भारत में पहले भी अभिन्न अंग था, लेकिन अब जो वो स्पेशल स्टेटस दे रखा था वो भी खत्म कर दिया गया, यूनियन टेरिटरी बना दिया गया उसको। उसमें विधानसभा का यहाँ पर क्या आ गया कि आपके यूनियन टेरिटरी के अंदर विधानसभा होगी। आपको पता है कि 5 अगस्त 2019 को जो स्पेशल स्टेटस जम्मू कश्मीर को 370 आर्टिकल ख़त्म करते हुए उसको यूनियन टेरिटरी में मतलब बना दिया गया था। दो चीज़ों में डिवाइड किया दिया गया था कि एक लद्दाख की यूनियन टेरिटरी थी, एक जम्मू कश्मीर की यूनियन यूनियन टेरिटरी थी। और जो जम्मू कश्मीर की जो यूनियन टेरिटरी थी उसके अंदर विधानसभा का गठन किया गया है और उस विधानसभा का मतलब है कि वहाँ पर जम्मू कश्मीर में भी मुख्यमंत्री के चुनाव हो सकेंगे। और अभी जो है वो हाल फिलहाल में परिसीमन ने अपनी परिसीमन आयोग है उसने अपनी रिपोर्ट पेश की है। तो ये सब चीज़ें होगी, आपको करंट की भी चीज़ें मैंने बता दी। तो अब इन सब चीज़ों को स्टार्टिंग में कैसे मिलाया गया था, तो इसके लिए सबसे बड़ा योगदान जो है वो सरदार वल्लभ भाई पटेल जी और वीपी मेनन जी को जाता है। इन्होंने बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी, क्योंकि जैसे मैंने कहा ना, ये जो महाशय जो बैठे हैं ना माउंटबेटन, इन्होंने कहा था कि देखिए हम दो देश बना रहे हैं, एक तो ये कुत्ते जैसी शक्ल वाला जो ये हो गया pakistan, अपना बेटा हो गया, तो और इन्होंने एक भारत बनाया था। तो वहाँ पर ये देखिए जिन्ना, तो यहाँ पर जब दो अधिराज्य दो गणराज्य बना दिए गए थे तो उस वक्त ये थे माउंटबेटन जो थे वो भारत के गवर्नर थे। अब एक चीज आपने कभी सोची हो कि भाई इतने इंपॉर्टेंट चीज, देखिए यहाँ पर ज़्यादा डीकोलोनाइज हो रहा था, मतलब कि जो अंग्रेज थे वो बहुत से क्षेत्र अब छोड़ छोड़कर अपने अपने ही देश में लौट रहे थे, डीकोलोनाइज हो रहा था। तो वहां पर जब ये छोड़कर जा रहे थे तो इतनी बड़ी चीज कि भाई दो देशों को अब आपस में आपको डिवाइड कर देना है, मतलब एक देश को दो देशों में डिवाइड करना है, यहाँ पर आपको सत्ता सौंपनी है, तो इतना भारी काम माउंटबेटन को क्यों दिया गया? माउंटबेटन आखिर ये थे कौन भाई? तो आपको पता हो नहीं पता तो मैं आपको बता देता हूँ। माउंटबेटन जो थे उस वक्त महारानी विक्टोरिया जो थी इंग्लैंड की, उनके पोते थे ये, उनके पोते थे महारानी विक्टोरिया के, तभी इनको इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट काम दिया गया था। और 1979 में माउंटबेटन को मार दिया गया था, असैसिनेट कर दिया गया था। आयरलैंड में छुट्टियां मनाने गए हुए थे ये, तो छुट्टियां मनाने गए थे तो एक आईआरए करके एक आतंकवादी संगठन था, यही मानते कि आतंकवादी संगठन था। तो इन्होंने क्या किया, इनकी जहाज में बम रखा था और बम में इनको उड़ा दिया गया। तो 1979 में इनकी मौत भी हो गई थी। तो ये एडिशनल इन्फॉर्मेशन होगी, मुझे लगता है कि आप लोगों की चीज़ें नहीं पता होगी। तो ध्यान रखना है कि वीपी मेनन जी और सरदार वल्लभ भाई पटेल की काफ़ी ज़्यादा भूमिका रही है देशी रियासतों को भारत में मिलाने के लिए। एक छोटा टॉपिक था लेकिन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट था। लौह पुरुष माना जाता है सरदार वल्लभ भाई पटेल को, क्योंकि उन्होंने भारत को एक करने में अपनी पूरी जान लगा दी थी। प्रोपोगंडा जो माउंटबेटन योजना में था कि जितना हो सकता है भारत के हिस्से किए जाएँ, वो चीज़ नहीं होने दी थी। उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को ये टॉपिक समझ में आया होगा। बहुत छोटा सा टॉपिक है बट एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से चीज़ें इंपॉर्टेंट है और आपको चीज़ें जाननी चाहिए। मैं चाहता तो एक अलग वीडियो एक ही साथ इसको टॉप एक दूसरे टॉपिक के साथ भी ले सकता था, बट मुझे लगा कि नहीं, एक इसको अलग से ही रहने दिया जाए, काफ़ी लोगों तक ये चीज़ें पहुँच सकती हैं। तो अगर आपको पसंद आई है तो थोड़ा बहुत हमें भी पसंद कर लीजिए, लाइक करके सब्सक्राइब करके चैनल को, वीडियो को लाइक कर दीजिए, और ज़्यादा ही पसंद आ गए हैं तो शेयर कर दीजिए चैनल को एज वेल एज वीडियो को भी। साथ साथ इस वीडियो की जो पीडीएफ है वो आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक दिया मिलेगा टेलीग्राम का, तो वो आप जाकर वहाँ से इसको डाउनलोड कर सकते हैं। और भी जितनी भी वीडियोज़ हैं, पीडीएफ आई हुई हैं वहाँ पर उस टेलीग्राम चैनल पे आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से वहाँ पे भी चीज़ें अपलोड की जा रही हैं। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this video.